आप अपने घर के लिए septic tank बनाने के लिए जा रहे हैं तो यह साथ ऐसे गल्ती बिल्कुल नहीं करना है अगर यह साथ ऐसे गल्ती करेंगे हो सकता है कि आपका घर धर्स जाए हो सकता है कि आप टेंग बनाए और इसे पानी भर जाए कभी कभी तो फॉंडेशन जो है पूरा कोल्प्स कर जाता है तो दोस्तों ऐसे यह साथ गलती क्या है जो कि हमें सेप्टिक टेंग बनाते समय ध्यान में ले करके चलना है और बहुत लोग तो साइज को ले कभी कंफिजिए तो वह कितन है और भी बहुत सारे सवाल इन सब सारे सवालों का एंसर देने के लिए हम आये हैं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम साइज को ले कर गए हैं साइज कितना देना है सेप्टिक टेंग का देखिए ऐसे एक घर में जो ग्रॉंड फिल का बनाते हैं पांट मीनिमम फाइव प तो उसका अगर्व सेप्टिक टेंग की साइट की बात करें चार फिट बाइए आट फिट इन्टु छे फिट यह जो हम साइज बता है यह अंदर का साइज बता है इसमें ब्रिक का ठीकनेस इंक्लूड नहीं है चार फिट बाइए आट फिट इन दस परसंद के लिए अगर पिटन साइज का बनना चाहिए अगर में किसी घर में दुई ही परसंद की शीकर pantalla तो उसके हमाँ लगर करके किलियर हो गए होंगे तो कोई कुछ करना नहीं है बस अंदर का जो साइड में बताया है जैसे यह मैं सेप्टिक टैंक है यह वाल का ठीकनेस को हटा करके जैसे नो इंचिर अगर वाल देंगे तो इसका अंदर का साइड होना चाहिए चार फिट वाई आठ फिट ना कि ब पानी रूप ही नहीं रहा है अब सेप्टिक पुरा भरा रहे गाट फिर सब्सक्राइब कैसे हो गया इसको लेकर करके अब यहां पर आता है सेप्टिक टैंक का दिवाल जो है आर चीशी का बनाएगा यह सबसे बड़ा सवाल है नेखिए जब भी कभी आप सेप्टिक टैं उसमें पानी भर जाता है एक फिट दो फिट तब उस जगह पे आपको आर चीशी करना है रेंफोर्समेंट सिवेंट कंक्रीट मनुआ का कर वाल बनाना है बना वाटर लेवल आपका अगर अप रहा तब अगर हम एक्सपेशन के काम कर रहे हैं वहां वाटर लेवल बहुत पांच फिट दस एक्सपेशन कर लिए तब भी जो मेरा पानी नहीं आ रहा है मतलब मिट्टी गीला नहीं पुरा सुखा सुखा है तब यहां पर आपका ब्रिक का करना है याद रखेगा ब्रिक मेंसेजिए करेंगे जो वाटर लेवल आपका डॉन रहेगा ठीक है डॉन मे जहां पर बगल में तलाब हो जहां पर बगल में नदी हो जां सब्मेद धर आपको एसा देखने को मिल जाएगा ठीक है इसलिए आप यह गलती बिल्कल मत केज़ेगा जहाँ पानी ऊपर है वहाँ आर्शेसी कर दीजिए जहाँ पानी नीचे वहाँ ब्रिक कर दीजिए जिसके आपको ध्यान में ले करके चलना है अब एक उर्ची आता है लोकेशन इसको ले करके ब कि बाहर बरा देता है लेकिन आपका अगर जमीन का अर्यक्प या ऊस्युक्त सर्द में आपको सप्टिक ट्रेम जो बुक्त बनाना है आपको लेकिशन के लिख को अश्टेरकेश श्टेरकेस के निचे बना सकते हैं खिए cr pre Carnes या अंडर option आता है अंदर बाथरूम जहां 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 आपका बाथरूम है इसके नीचे आप सेप्टिक ट्रेंग बना सकते हां लेकिन याद रहे इस बाथरूम का कभी इसके डाइड इसको कर दिजेगा इसका प्लम परेसे आएगा और यहां से इनपूट होगा इन इनलेट आएगा इनलेट और यह आट लेट याद रहे रहे इसको अंदर बाथरूम के निचे आप बना सकते कुछ कंडिशन है ठीक है आव चौथा प्वेंट हम इसी बात करेंगे कि इफ अंदर बाथरूम बनाना है तो अब बहुत लोग क्या करते हैं बाथरूम के निचे ही सेप्टिक टेंग बना देते हैं और मिस्टिर लोग क्या आइडिया देगा है यहां पर पैन बैठा लेजिए और इसके नीचे छट को होल करके डारेक्ट जो है आप प बाथरूम में महकता पूरा गंदा महकेगा अब मेरे पास बहुत सारे मैसेज़ेस कॉल आते हैं कि सर मेरा मिस्टिरी जो है सेप्टी टेंग सेप्टी टेंग बनाये थे बाथरूम के नीचे और उसके छट होकर के ही जो है प्लंबिंग पैपना लेकर चला गया उसके आना है इनलेट गया फिर आपका चला जाएगा ठीक अब एक सबसे बड़ी प्रोब्लेम जो आती है वह है फॉन्रेशन डेप्ट को लेकर के कभी कभी क्या तक जब हम लोग सेप्टी टेंग घर के अंदर बनाते हैं तो सुच्छे सन में जिसे माले जाए कि यह मेरा यहां पर पहले से कॉलम का फॉन्रेशन बना रहाता है कॉलम यहां है और इस तरीके से बेस में आपको फॉन्रेशन दिखेगा और कभी भी अगर मालने जाए यह आपका सेप्टी टेंग बेस हो गया अगर जागा लेने के चान्स होता है तो इस पता कहां बनाने वाले सेप्टिक टेंक का जो है कभी भी जहें बेस नीचे नहीं लेना हमें साथ है उपर लेकर चलना है ज्याद रखेगा अगर माल लेजा एक और चीज ध्यान रखेगा कम से कम यह है मेरा पांच फिट आना चाहिए कौन सा डेपीसी लेबर उसके इसाब से यह कम सक्वापका यह डेफ्ट रहेगा और यह डेफ्ट आपका दो से तीन फिट लेकर चलना कभी यह बेस मत लेजाएगा इससे जहाए को लम को भी आने और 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 चीज ध्यान लेकर चलना है कि एक यह हो गया एक कुशन आया था मैरे पास कि इसका वाल बिल्दिंग एंड से टिक टैंक वाल को लेकर ने इसका क्या करें कर में यह कॉला में थी इसलेगाएश सै sırप लेट देटा एक रम अ आपका अलग इंडिविजल बनेगा उसको बिल्डिंग के वाल से कोई मतलब नहीं अगर बिल्डिंग के फिर आप छट धलाई करने में इसका दिक्कते आएगे इसलिए सेप्टिक टेंग का वाल अलग बनाना है चाहे वो इंसाइड हो चाहे आउटसाइड हो और पर दो होई इसमें जो है इनले जाएगा पानी थर से भोड़ चला जाएगा अब मेक्सिमम यह हमआपको टॉप Doncs कल इसरे मैक्सिमम है और इसको कम सब्सक्रूम आपको बंब बनाते हैं और यह बाला को पलास्टर नहीं करते हैं ठीक इसको जो है इस बिरिक में होल होल छोड़ देते हैं मतलब एक तरह सोख पीट का काम करेगा ठीक कुछ सुटेशन में इनलेट पानी आएगा इस वगर की नीचे तो इसमें भरेगा और यहां से ओबर फोलो पानी धर जाएगा और इसको सोखते रहेगा तो इसको भरने मे आपका जो है यह तो टाइम तो नहीं बता पाएंगे जितना सोख कर सकता अगर एक पांस से दस साल आपको लाएगा इसको भरने में यह बहुत फैदा रहेगा तो पांस से दस साल लेगा क्यों भाई क्योंकि यहां पर हमने क्या बना दिया तो तीन पार्टिशन करेंगे से तो इसको ध्यान में लग चलना है उम्मीद करते हैं दोस्तों यह बहुत ही इंपोर्टन जानकारी है उन सब उन सभी के लिए जो सेप्टी ट्रेंग बना रहे हैं और आप इस तरह से गलती ना करेंगे और साथान रहेएगा और अगर यह विडियो पसंद आ जरूरूर्स क सब्सक्राइब कर देए क्योंकि जैसे ही आप हमारे सब्सक्राइब करें उसे बेनिफिट बसी होता जब जब सिवील इंजद्री पकमार को नया वीडियो आपके लिए लेका आएगा सबसे पहले आपके नोटिफिकेशन में देखेंगे विडियो पर देखने के लिए धन् कर दो